दोस्तों, अगर आप भी phonepe का इस्तेमाल करते हैं और आप भी अपने phonepe के अंदर bank account को लिंक करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं, लेकिन अगर आपको पता नहीं है phonepe के अंदर bank account को कैसे लिंक किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Hindi में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों phonepe के अंदर bank account को लिंक करना, जोड़ना काफ़ी ज़्यादा आसान है। बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने phonepe के अंदर bank account को लिंक कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। तो phonepe के अंदर bank account को जोड़ने के लिए सबसे पहले तो आप phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का phonepe एप्लीकेशन खुल जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद आपको ऊपर के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिलता है प्रोफाइल का, यहाँ पे सिंपली आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, आपको हल्का नीचे के साइड में पेमेंट मेथड का ऑप्शन देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा bank account का ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। सिंपली आपको यहाँ पे bank account वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा जहां पे लिखा हुआ है add new bank account. Simply आपको यहां पे ऐड न्यू bank account पर क्लिक करना है। अब यहां पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, इंडिया में जितना भी बैंक है सभी बैंक का नाम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सारा बैंक का यहाँ पे नाम आ रहा है। अब यहाँ पे हमारा बैंक है पेटीएम पेमेंट बैंक, तो यहाँ पे हम पेटीएम पेमेंट बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपका स्टेट बैंक है तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सिंपली आपको करना क्या है, ऊपर के साइड में सबसे आपको आ जाना है और यहाँ पे सर्च बैंक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पे सर्च बाय बैंक नेम, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे सिंपली हम डाल देते हैं अपने बैंक का नाम। यहाँ पे आ गया हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको बैंक नेम पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, आपके मोबाइल नंबर से आपका bank account जो है लिंक हो जाएगा, यानी कि आपका bank account add हो जाएगा, आपके नंबर से एक मैसेज भेजेगा। अब दोस्तों आपके मोबाइल फोन में रिचार्ज होना चाहिए तभी ये काम करेगा, ठीक है। अब bank account जोड़ने के बाद आपको यूपीआई पिन बनाने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो है पहले से बना हुआ है तो रीसेट पिन का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका नहीं बना होगा तो यहाँ पे सेट पिन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है सिंपली। अब यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड या फिर जो है एटीएम कार्ड से आप अपना पिन बना सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है, डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे प्रोसेड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद आपका एटीएम कार्ड का लास्ट छह अंक का नंबर जो आपके कार्ड के ऊपर लिखा होता है वो कार्ड नंबर यहाँ पे डालना है और एटीएम कार्ड के ऊपर ही आपका एक्सपायरी मंथ और ईयर होता है। यहाँ पे सिंपली आपको देख के डाल देना है, प्रोसेड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से आप अपना यूपीआई पिन यहाँ पे बना लीजिएगा। यूपीआई पिन बनाने से ये होता है आप कोई भी पेमेंट करते हैं तो वही पिन आपका डालना पड़ता है, तभी आपका पेमेंट होता है। तो हमारा पहले से बना हुआ है, हम सिंपली बाहर आते हैं और बाहर आने के बाद यहाँ पे सिंपली हम जो है इसको कट करते हैं, डन वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली हमारा bank account यहाँ पे ऐड हो गया। मैंने phonepe के अंदर पेटीएम पेमेंट बैंक add कर दिया। इसी प्रकार से आप भी अपना bank account add कर सकते हो phonepe के अंदर। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।